मैं Hena Prasun बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आप सबों का अपने चैनल Hena Prasun Astrology में। आइए ज्योतिष के एक नए कार्यक्रम में चर्चा की जाए शनि ग्रह की। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि लगभग पाँच महीने तक वक्री यानी रेट्रोग्रेड रहने के बाद शनिदेव 11 अक्टूबर को लगभग 141 दिन के बाद डायरेक्ट मोशन में आएँगे। वो यहाँ ज्योतिष जगत में शनि ग्रह का खासा महत्व है क्योंकि इन्हें एक प्लैनेट ऑफ कर्मा माना जाता है और जब ये पीछे की ओर चलते हैं, जब ये बैकवर्ड चलते हैं, रेट्रोग्रेड रहते हैं, तो ये माना जाता है कि ये हमारे कार्मिक रीबैलेंसिंग का टाइम है। यहाँ पे जो हमने पास्ट में कुछ हमारी लेन देन रह गई थी उसको बैलेंस करने का ये समय होता है। एक जो बहुत ज़रूरी जानकारी मैं देना चाहूँगी कि जिसके भी जिनकी भी जन्म की कुंडली में शनि वक्री हैं तो उन्हें शनि के वक्रत्व अवस्था में कुछ लाभ देखने को मिल सकता है। और जिनकी कुंडली में, जिनके जन्म की कुंडली में शनि मार्गी होते हैं, उनके जीवन में शनि के मार्गी होते ही बहुत सारे अच्छे परिणाम मिलने लगते हैं। अब आप अपनी कुंडली में देखिएगा कि शनि आपके किन किन भावों के स्वामी हैं और वो कहाँ पे आपकी कुंडली में अवस्थित हैं। उन सभी भावों से संबंधित आपको लाभ मिलने शुरू हो जाएँगे, प्रोवाइडेड आपके शनि जो हैं वो मित्र राशि में हैं, स्व राशि में हैं या अपनी उच्च राशि में हैं। अगर वो नीच के हैं या अपनी शत्रु राशि में हैं या, या उन्हें दिशा बल नहीं प्राप्त है या उन्हें डिग्रीकली वीक हैं, तो उसके लिए आप पर्सनल कंसल्टेशन ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पर ध्यान रखने वाली ये भी बात है कि 18 अक्टूबर से गुरु बृहस्पति भी डायरेक्ट हो जाएँगे। ये दोनों ग्रह बहुत स्लो मूविंग प्लैनेट्स हैं और ये दोनों मार्गी हो जाएँगे अक्टूबर महीने में ही, और ये दोनों एक साथ ही रेट्रोग्रेड हुए थे लगभग कुछ दिनों के अंतराल में ही। और जब 18 तारीख से गुरु बृहस्पति भी मार्गी हो जाएँगे तो हम सभी लोगों में एक उत्साह का संचार जरूर देखने को मिलेगा। एक आप ओवरऑल आप देखेंगे कि चाहे आप किसी भी राशि के हों, किसी भी लग्न के हों, एक जनरल थोड़ी सी आप में जीवन में जोश और उत्साह की अधिकता पाई जाएगी। आपको सब कुछ अच्छा लगने लगेगा, एक आप फ्रेशनेस फील करेंगे। तो इस तरह की स्थिति बन रही है। तो मैं आने वाले दिनों के लिए बहुत बहुत एंथुजियास्टिक हूँ कि सभी हम सभी 12 ज़ोडिएक साइन वालों के लिए ये एक बहुत ही अच्छे समय की शुरुआत हो रही है।
आइए मिथुन राशि वाले जातक और जातिकाओं के बारे में जानते हैं कि शनि की ये मार्गी अवस्था उनके जीवन में क्या परिणाम लेकर आई है, क्या चेंज लेकर आई है। तो देखिए, मिथुन राशि वाले जातकों के लिए, जेमिनी नेटिव्स के लिए सैटर्न उनके एट्थ हाउस में अभी डायरेक्ट हो रहे हैं। अष्टम भाव हमारे कुंडली का सबसे रहस्यमय भाव है। ये हमारे पैतृक संपत्ति का भाव है।
ये बहुत डीप नॉलेज का भाव है, ऑकल्ट साइंस का भाव है, सेक्रेसी का भाव है। यहाँ पे आप जितनी भी गोपनीय बातें हमारे जीवन की होती हैं वो सब हम अष्टम भाव से ही देखते हैं। तो यहाँ पे Saturn Direct हुए हैं, तो ये सैटर्न को अष्टम भाव बहुत पसंद है क्योंकि अष्टम भाव के नैसर्गिक कारक हैं सैटर्न। यहाँ से हम आयुष्य देखते हैं, यहाँ से हम मृत्यु देखते हैं और यहाँ पर शनि देव अष्टम भाव के नैसर्गिक कारक होते हैं। यहाँ पे जब शनि मार्गी होते हैं तो आपके लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी लाकर देते हैं, एक बहुत बड़ा अवसर लाकर देते हैं। अगर आप रिसर्च के फील्ड में हैं, स्कॉलर हैं, आप किसी गूढ़ विद्या को पाने के लिए प्रयासरत हैं, आप ऑकल्ट साइंस में रुचि रखते हैं, तंत्र मंत्र में रुचि रखते हैं, तो यहाँ पर आपकी सफलता निश्चित है। आप आपके जीवन में किसी भी तरह की आप अड़चनों का सामना कर रहे थे इन सभी मुद्दों से संबंधित, तो वो सारी अड़चनें दूर हो जाएंगी। आप इस समय बहुत इंट्यूटिव रहेंगे। ध्यान रहे आपको 11 अक्टूबर से 25-26 अप्रैल तक शनि देव मार्गी रहेंगे। ये जो लगभग 6-7 महीने का समय है, इसे आप पूरी तरह से यूटिलाइज करें। तो इंट्यूशन है, जो आत्मा की आवाज़ है, वो बहुत प्रबल रहेगी। इस समय आप किसी भी अपने रहस्यमय चीज़ या कोई संदेहास्पद चीज़ आपके जीवन में आसपास आप देखें तो उससे आप सतर्क रहें। आप अपने आप को पूरी तरह से सेफगार्ड करके रखें। आप आपके स्वास्थ्य के लिहाज से ये समय उतना अनुकूल नहीं रहेगा। लोअर बॉडी में थोड़ी सी पेन रह सकती है, दांतों का दर्द रह सकता है, हेयर फॉल जैसी समस्या हो सकती है और इस तरह की आप भगवान न करें कोई परेशानी आपके जीवन में आए, आप थोड़ा सा अपना ध्यान रखिएगा, स्वास्थ्य को लेकर आप थोड़े सजग रहिएगा। आप आलस्य को दूर भगाइए। आपके लिए जीवन में इससे बड़ा मैं कोई मूल मंत्र नहीं दे सकती। आप खुली हवा में थोड़ी देर ज़रूर सैर कीजिए, जितना भी पॉसिबल हो मॉर्निंग वॉक या इवनिंग वॉक आप ज़रूर कीजिए और आप नेचुरल एम्बियंस में अपने को रखिए। ये आपके आत्मा और शरीर को हील करने में बहुत मदद करेगा। और अगर मैं आपके फाइनेंस की बात करूं तो यहाँ पे आपको अचानक से कुछ अनसर्टेन गेन होते हुए दिख रहे हैं। अगर आप स्पेक्यूलेटिव मार्केट से जुड़े हुए हैं तो अपनी ऐसी गतिविधियों से थोड़ी दूरी बनाकर इन 5-6 महीनों में रखिए, ये आपके लिए अच्छा रहेगा। आप किस्मत के बल पर, आप किस्मत पर कोई काम मत छोड़िए और यहाँ आप अपने बाहुबल से बहुत कुछ पा सकते हैं, लेकिन किस्मत का सपोर्ट उतना नहीं रहेगा। तो इस तरह से मैं देख रही हूँ कि जेमिनी वालों के लिए अष्टम भाव से संबंधित बहुत अच्छे परिणाम प्राप्त करने का ये उचित समय है।